बहुत लोग आप में से भी चाहते हैं कि वो बागवानी करें पर कुछ ना कुछ उनको शंकाएं होती हैं कोई डाउट्स होते हैं जिनकी वज़े से उनको लगता है कि पता नहीं हम कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे तो उसका हम एक एक करके आपको सल्यूशन देंगे नोएडा की रहने वाली रितू मिस्रा किचन गार्डनिंग की एक्सपर्ट हैं ये पिछले आठ सालों से अपनी छत पर अलग-अलग तरह की सबजियां उगा रही हैं आज रितू मिस्रा उन सवालों का जवाब देंगी जो अक्सर बागवानी शुरू करने के इच्छुक ल बाद हैं ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे मैं रितू मिश्रा नॉडा निवासी और पिछले आठ साल से बिलकुल प्राक्रतिक खेती कर रही हूं अपनी चत पर और यह आप देखी रहें चारों तरफ कि मेरे यहां पे बैंगन भिंड पालक, बीन, लौकी, तोरी, कद्दू, करेला यह सब चीजें यहां पे हमने उगा रखी हैं और पांच साथ साल से इतना अच्छा ताजूर्बा हमको हुआ कि हम इतनी सबजी ले पार रहे थे तो हमने सुचा कि इसको एज़ा ट्रेनर बने और और लोगों को भी सिखाया तो हमने श्रीश्री इंस्टिटूट ओफ अग्रिकल्चर साइंसे जहां से हमने खुद ट्रेनिंग लीती उन्होंने हमको इसको सिखाने की भी ट्रेनिंग आगे दी और आज हम पचास लोगों को अल्रेडी ट्रेनिंग दे चुके हैं बहुत लोग आप में से भी चाहते है कि वह बागवानी करें पर कुछ ना कुछ उनको शंकाएं होती है कोई डाउट्स होते हैं जिनकी वज़े से उनको लगता है कि पता नहीं हम कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे तो उसका हम एक एक करके आपको सोल्यूशन देंगे सबसे पहले यह शंका आती है कि मिटी कहां स तो मिटी के लिए आपको आसपास में पार्क होगा वहां से ली जा सकती है मिटी बगीचे होते हैं खेत होते हैं वहां से ला सकते हैं आप गौशाला हैं वह आपको मिटी प्रदान दे सकती हैं और मिटी के साथ-साथ वहां से आपको खाद भी मिल जाएगी जो की बहुत फ और लाइन मिल जाती है, Amazon भी देता है उसको, आपकी मिट्टी का मिक्स्चर जब रेडी हो जाता है, उसके बाद आपके दिमाग में यह आता होगा, कि अब हमको गमले चाहियें, अब गमले तो दसियों तरीके के हैं गमले, आपको कौन से चाहिएं, कोई भी गमला, आप अग जाते हैं थ्रचाण की चेज़ और वह आपका अच्छा गमला बन जाता है लोग तो बाथ टब में भी इतने अच्छे तरीके से गमले गमला बना के उसमें भी उगा लेते हैं तो गमले की कोई समस्या नहीं है आपकी इच्छा शक्ति हों नी चाहिए आप देखे मेरे यह तो हमने टायर को काटके उसके नीचे हुरी वाली जो एक और लगाने के लिए क tabii शीट वह लगा के ईसमें भी हमने उगा रखा है है मेरे हां कितने कोई ने कम कापाश को दय demean मेरे से कह फोनी देन तो उसके लिए आपको सीड चाहिए जाएं, आप दुकान पर जाएं, उन दुकान दार जो नसरी की दुकाने होती हैं, वहां पर आपको सब बीज मिल जाते हैं, देसी वराइटी पिक किजें, देसी वराइटी से ये होगा कि आपने आज बीज से पौधा बनाया, आप तो देसी तोरी को एक जो सबसे अच्छी तोरी आपकी दिख रही है उसको रख लिजे बीज बनाने को सुखने दीजे पेड़ पे और वही आपको बीज दे देगी आपके अगले मौसम के लिए तोरी वहीं से निकल आएगी और आप माने प्राकृतिक तरीके से जब खेती कर जिसमें हम कोई भी कैमिकल को अपने मिट्टी के अंदर या पौधे के अंदर टच नहИं करने देते हैं उससे यह होता है कि कोई भी कीटपौधों को लगता नहीं और पौधे की अपनी क्समता या इम्म्यूनीटी इतनी स्ट्रॉंग होती है कि वह अपने आप ही अपने आपको तंदुरुस्त रख लेता है तो ये एक प्राकरतिक खेती का सबसे अच्छा हमको जो नजर आया जो फाइदा हमें नजर आया वो ये कि पौधा अपनी देखबाल खुद कर लेता है बशर्ते हमको उसको वो चीज सब देनी है जो कि उसकी परवरिश के लिए उसको चाहिए और उसके लिए हम उस पौधी की ही सारी चीजों को यूज करके और वो तो कमलों में डालते रहतेते जैसे पत्ते जड़े तो आपने पत्ते डाल दिये उसी लिए डम ले khi अंदर वो उसके लिए मल्च का काम कर गए इसी तरीके से हम अपने अच्छे म प्रॉटेंट चीज जो हमको ध्यान रखनी है वो ये कि हमारी किचन से जितना हरा जो कच्रा निकलता है चाय की पत्ती होती है छिलके होते हैं फलों के सबजियों के इन सब को हमको कच्रे में नहीं डालना है ये हमारे को वापिस धर्ति को देना है कैसे अब आप बोलेंगे य अपने घर का कोई भी कच्रा बाहर नहीं जाने देती हूं मेरा सफाई करमचारी जो कूड़ा लेने को वह खुश रहता है कि इनके घर से तो हमको कभी भी जादा कच्रा नहीं मिलता और मेरे घर में जो भी आप अभी पौधे देख रहें उन सब में वही जो कच्रा था वह सब्सक्राट करने का हा करके हमको उप्लब्द हुई खाद है वह हम उसको कहते हैं काला सोना मैं अपनी छत के लिए उनको उसको बोलती हूं काला सोना और वही जो है जो मेरी छट की जो बागवानी कर रही हूं उसकी बेस है जो मेरे घर का कच्रा है उससे जो मैंने कमपोस्ट बनाया है वो मेरी इसाद का काम मेरे को वो करके देता है और इसी के वज़े से मैं पिछले कोई दो या तीन साल से कोई खाद मेरे घर में नहीं आई है जो खाद मेरे घर में हर दूसरे तीसरे महीने में तयार होती है वो ही मेरे गमलों में वापिस जाती है और नई बनती रहती है निरंतर मेरे पास अपनी होम कमपोस्ट का सप्लाय तो इस तरीके से अगर हम एक बढ़ ठान लें कि हमको अपनी चत के ओपर बागवानी करनी है तो हमारे पास कुछ भी बाहर से आने को नहीं है एक बार बस सीड लाना होगा या बीज लाना होगा हमको उसके बाद वह बीज भी हमको हमारी चत से मिल जाएगा जो कछ्रा हमारे जेनरेट होता है एक महीना, दो महीना तीन महीने में वोह हमारी कमपोस्ट बन ऐगी वोही हमारे पौदों के लिए खाद बन जाएगी और हमारे को परियावरण को भी हम वो दे पाएंगे जो हम दे ना चाहते हैं हमेशा अगर आपको यह वीडियो पसंद आया है तो ज्यादा से ज्यादा लाइक और शेर जरूर करें साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले